हरीश दर्शकों, Vedic Astro Kendra में आपका स्वागत है। मैं ज्योतिष आचार्य पूजा आज आपको बताने वाली हूँ आज का दिन आप सभी के लिए कैसा जाएगा उन तमाम बारह राशियों के बारे में। आइए जान लेते हैं aaj ka panchang. आज है 13 october 2023, दिन है शुक्रवार, तिथि है चतुर्दशी जो कि इक्कीस बज के पचास मिनट यानी नौ बज के पचास मिनट तक रहेगी। उसके बाद अमावस्या तिथि लग जाएगी। नक्षत्र रहेंगे उत्तरा फाल्गुनी जो कि दोपहर दो बज के पंद्रह मिनट तक रहेंगे, जिनके स्वामी हैं सूर्य। उसके बाद हस्ता नक्षत्र लग जाएंगे जिनके स्वामी हैं चंद्रमा। शुरुआत करने से पहले दर्शकों मैं आपसे निवेदन करना चाहूंगी कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस करें। इसके अलावा हमारे चैनल को लाइक और शेयर जरूर करें। तो पहली राशि मेष राशि के बारे में जान लेते हैं। पिता की सेहत में कुछ गिरावट देख सकते हैं या पिता के साथ कुछ मतभेद देख सकते हैं। हालांकि शाम तक कुछ अच्छा आप उनके साथ समय बिताएंगे। माता के एक सहयोग और इंटरफेयर के बाद आप देखेंगे कि आप लोग के बीच में बात बनती नजर आ रही है। इसके अलावा आप अपनी सेहत का भी विशेष ध्यान रखें। कुछ बोन से संबंधित समस्या या ब्रेथ से रिलेटेड प्रॉब्लम यानी श्वास से संबंधित समस्या आपको हो सकती है। यदि पहले से कुछ अस्थमा की दिक्कत है तो आज के दिन बहुत सावधान रहें। किसी भी पॉल्यूटेड यानी कि जहाँ पे पॉल्यूशन है वहाँ पे बिल्कुल भी ना जाए। इसके अलावा पढ़ाई के लिए विद्यार्थी थोड़ा गिरावट देख सकते हैं। अपेक्षित परिणाम ना मिलने के कारण कॉन्फिडेंस में थोड़ी कमी देख सकते हैं। इसके अलावा आपके जीवन साथी की अगर हम बात करें तो कुछ तनाव बना हुआ है। केतु मंगल आपके सप्तम भाव में गोचर कर रहे हैं, शांति बना के रखें। केतु का उपाय करें, साथ ही हो सके तो सुंदरकांड का पाठ करें तो ये आपके जीवन में शांति लेकर आएगा। कहीं ना कहीं आपकी अपेक्षा ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ती नजर आ रही है और कोई ना कोई काम आपके रुकते नजर आ रहे हैं, क्योंकि अभी गुरु चंडाल का योग बना हुआ है आपके लगन में। तो व्यवसाय में किसी प्रकार की रुकावट या कुछ दिक्कत देख रहे हैं तो आपको बृहस्पति का उपाय करना चाहिए। हो सके तो विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। आपके अगर कार्यक्षेत्र की बात करें तो आपके कार्यक्षेत्र में दिन सामान्य रहेगा। अपने काम के प्रति काफ़ी गंभीरता दिखा रहे हैं। इसके अलावा आप अपने जो है अपने जॉब का परिवर्तन का भी कुछ सोच सकते हैं, कुछ कहीं उधर उधर सर्च कर सकते हैं, लेकिन अभी समय उपयुक्त नहीं क्योंकि शनि आपके दशमेश के स्वामी है, वक्री अवस्था में है, तो फिलहाल अभी आपको कोई सफलता नहीं मिलेगी। धैर्य और शांति बना के रखें। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पैंसठ प्रतिशत है, भाग्य अंक आपका नौ है। दूसरी राशि वृषभ राशि के बारे में जानेंगे तो वृषभ राशि की बात करें तो विद्यार्थी अपने प्रदर्शन से बहुत संतुष्ट रहेंगे। उनके प्रदर्शन में अपने अपेक्षित परिणाम की वजह से उनके कॉन्फिडेंस में वृद्धि देखने को मिलेगी। इसके अलावा प्रेम संबंध की अगर बात करें तो आपके बीच में कुछ बात अटकी हुई है, ईगो की क्लैश अगर हो रहा है तो शाम तक आप एक दूसरे के प्रति एक मैच्योरिटी दिखा रहे हैं, समझदारी दिखा रहे हैं, जिसकी वजह से आप लोग के बीच में संबंध फिर से सामान्य होने की प्रबल संभावना है। इसके अलावा अगर आप कुछ रियल एस्टेट में कुछ इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसके लिए काफ़ी आपको अच्छे ऑफर मिल सकते हैं। आप एक इंडिपेंडेंट डिसीजन लेंगे और अपनी सोच समझ से लेंगे और आपको इससे फ़ायदा भी होगा। इसके अलावा अगर आप रियल शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग करें तो उसके लिए भी कुछ अच्छे बेहतर ऑफर आपको मिल सकते हैं। कार्य क्षेत्र में कुछ काम आपके पहले से रुके हुए हैं, पेंडिंग में है, तो उसको आपको पूरा करने की डेडलाइन में आपको मिल सकती है, तो आपको उसे पूरा करना पड़ सकता है। साथ ही कुछ अन्य जिम्मेदारियां भी मिल सकती है, तो काम का बोझ अच्छा खासा आपके ऊपर रहेगा। जीवन साथी के साथ को मिला के जो है सामान्य रहने वाला है, लेकिन आप आपकी मैच्योरिटी पर डिपेंड करता है। आप अपनी तरफ से पूरा सहयोग करेंगे। आपके पार्टनर, आपके जो जीवन साथी है, उनका व्यवहार बेशक आपकी समझ के बाहर क्यों ना हो। इसके अलावा व्यवसाय में भी कुछ इस प्रकार की समस्या देख सकते हैं। पार्टनर के साथ यानी बिजनेस पार्टनर के साथ कहीं ना कहीं मतभेद बना हुआ है, जिसकी वजह से कोई लीगल समस्या बनी हुई या कोई काम अटका हुआ है। किसी विरोधी के कारण भी आपको कुछ परेशानी हो सकती है, हालांकि वो आपका कुछ बिगाड़ तो नहीं पाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं आपके काम को रुकवाने की कोशिश कर सकते हैं। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे, बासठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। तीसरी राशि मिथुन राशि के बारे में जानेंगे तो मिथुन राशि की यदि बात करें तो आपको अपने सेहत का विशेष ध्यान रखना होगा। हृदय के मरीज खासकर अपना विशेष ध्यान रखें। साथ ही इन्वेस्टमेंट की अगर आप प्लानिंग कर रहे हैं तो उसके लिए भी कुछ अच्छे ऑफर आपको मिल सकते हैं, उसके लिए भी आप कॉन्फिडेंट रहेंगे। माता पिता का सपोर्ट आपको मिलेगा। परिवार में यदि किसी बात को लेके कुछ तनाव है उसमें भी कमी देखने को मिलेगी। परिवार एक दूसरे के साथ खड़ा है, सहयोग कर रहा है और ये आपके लिए काफ़ी सुकून भरी बात हो सकती है। इसके लिए आप काफ़ी कॉन्फिडेंट भी रहेंगे और ये कॉन्फिडेंट आप देखेंगे आपके कार्य क्षेत्र में भी अच्छा प्रदर्शन आपको देखने को मिलेगा। कुछ अच्छे ग्रोथ के संकेत आपको मिल रहे हैं। बस फोकस बना के रखें। संतुष्टि की भावना बहुत ज़रूरी है। साथ ही अति आत्मविश्वास से आपको होना से होने से बचना होगा। इसके अलावा आपकी उच्च शिक्षा के लिए कुछ संघर्ष देखा जा सकता है। जहाँ पे आप जा रहे हैं, जिस फील्ड में जा रहे हैं, वहाँ पे आपको अपेक्षित रिस्पांस देखने को नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से थोड़ी निराशा आपको हो सकती है। कुछ समय आप इंतज़ार करें, आपको डेफिनेटली आपके मनपसंद फील्ड में आगे की रिसर्च या पढ़ाई के लिए मौका ज़रूर मिलेगा। छोटे भाई बहन का सहयोग आपके साथ रहेगा और विद्यार्थी पढ़ाई में अपना फोकस लूज़ कर सकते हैं। और अगर स्पोर्ट्स वगैरह में आप ज़्यादा दिलचस्पी ले रहे हैं तो उसके लिए आप अपना जो है मनोबल बना के रखें। हो सकता है कि अभी कुछ समय आपको कुछ अपेक्षित परिणाम देखने को ना मिले। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे, सत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका पाँच है। तो चौथी राशि कर्क राशि के बारे में जान लेते हैं। सुबह की शुरुआत तो काफ़ी प्रैक्टिकल आप सोचेंगे, काफ़ी अच्छी रहेगी, बहुत ही आ, आ, संजीदा या बहुत ही गंभीर होकर सोचेंगे, लेकिन शाम होते होते आप काफ़ी भावुक हो सकते हैं, किसी बात को लेके इमोशनल हो सकते हैं, कोई बात आपके मन में रह सकती है, खासकर छोटे भाई बहन के साथ आपके रिलेशनशिप को लेकर आप भावुक हो सकते हैं। आसपास की यात्रा पर जा सकते हैं, माँ बाप के साथ आप जा सकते हैं और ये यात्रा आपकी धार्मिक भी हो सकती है, किसी रिश्तेदार के घर में किसी समारोह में सम्मिलित आप हो सकते हैं। इसके अलावा आपके परिवार में भी इस प्रकार की शांति आप देखेंगे। कुछ अगर आपको प्रॉपर्टी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम चल रही है, हालांकि कुछ ना कुछ मतभेद किसी के द्वारा या कुछ बीच में एक षड्यंत्र आप देख सकते हैं, कहीं ना कहीं आप इसको पूरा तरीके से संभालते नजर आएंगे अपनी समझदारी से। माता पिता का सपोर्ट, आशीर्वाद और सहयोग आपके साथ रहेगा।
जीवन साथी के साथ भी आपका समय अच्छा रहेगा। जीवन साथी की सेहत में कुछ उतार चढ़ाव आपको देखने को मिल रहा है, कुछ समस्या भर भर उनके जीवन में आ रही है, जिसके लिए आपको शनि का उपाय ज़रूर करना चाहिए। व्यवसाय के लिए भी आपको शनि का उपाय करना चाहिए। कोई भी काम आपके अगर बार बार अटक रहे हैं तो आप शनिवार को सुंदरकांड का पाठ अवश्य करें और शनि से संबंधित वस्तु का दान करें। हो सके तो गरीबों में खिचड़ी या बांटें, खासकर बूढ़े लोगों और बीमार लोगों की आप मदद करें अपने सामर्थ्य अनुसार। इसके अलावा आपके पढ़ाई के लिए भी आप जो है फोकस तो रहेंगे, लेकिन आप फिजिकल एक्टिविटीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते नजर आ रही हैं। कार्य क्षेत्र में कुल मिला के दिन जो है काफ़ी सामान्य रहेगा। आप अपनी कार्य से तो संतुष्ट तो नहीं होंगे, लेकिन फिर भी आपको अच्छी ग्रोथ देखने को मिलेगी। ये आपके लिए काफ़ी खुशी की बात हो सकती है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो उनहत्तर प्रतिशत है और भाग्य का आपका आठ है। पांचवी राशि सिंह राशि के बारे में जानेंगे तो सिंह राशि की यदि बात करें तो कहीं ना कहीं परिवार वालों के साथ आपके कुछ मतभेद उभर सकते हैं। आप अपनी बात पे खड़े रह सकते हैं, अड़ग अडिग रह सकते हैं। आप बिल्कुल भी अपनी बात से हटना हटना नहीं चाहेंगे। इसके अलावा परिवार की कोई बात भी सुनना पसंद नहीं करेंगे, लेकिन माता पिता का सहयोग आप ज़रूर करेंगे, उनका जो है आप पूरी रिस्पेक्ट करेंगे। इसके अलावा आपको अपने खान पान का विशेष ध्यान रखना होगा, खासकर हृदय के मरीज थोड़ा सावधान रहे। छोटे भाई बहन के साथ काफ़ी लंबा संघर्ष आपको देखने को मिल सकता है। कुछ बात ज़रूरत से ज़्यादा बिगड़ सकती है। आपको खुद में संयम बना के चलना होगा। कहीं ना कहीं आप लोगों के बीच में अभी जो संबंध है वो सामान्य होते नहीं दिख रहे हैं। इसके अलावा आपके जीवन साथी के साथ दिन सामान्य रहेगा। कार्य क्षेत्र में भी आपका दिन पहले से बहुत ही बेहतर रहेगा, कॉन्फिडेंट नजर आ रहे हैं। नई जॉब के लिए आपको कुछ अच्छे ऑफर मिल सकते हैं। प्रेम संबंध के लिए भी आज का दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। आपके भीतर जो भी जो भी आप शक है या जो भी आपके दिल में शुबा है या कुछ आपके विश्वास की कमी है, आप बेहतर यही रहेगा कि अपने पार्टनर के सामने उसको स्पष्ट तौर से रखें, एक क्लैरिटी और एक ट्रांसपेरेंसी बना के रखें अपने रिलेशनशिप में, तभी आपका रिलेशनशिप आगे चल के सफल रहेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे साठ प्रतिशत है और भाग्य का आपका छः है। छठी राशि कन्या राशि के बारे में जानेंगे तो कुल मिला के आज के दिन बहुत कॉन्फिडेंट रहेंगे। जीवन साथी के साथ तो बहुत अच्छे से आपका दिन रहेगा। साथ ही व्यवसाय के लिए कुछ नया आप कुछ सोच सकते हैं, कुछ नया निर्णय ले सकते हैं, कुछ एक्सपेंड यानी उसको बढ़ाने का भी सोच सकते हैं, कुछ अच्छी डील आप साइन कर सकते हैं, कुछ कॉन्ट्रैक्ट आपको मिल सकता है और इसके लिए आप काफ़ी जो है कॉन्फिडेंट तो रहेंगे। साथ ही आपको आपके किसी सहयोगी से सहयोग भी प्राप्त होगा। इसके अलावा आपके पिता का आपका पिता का मार्गदर्शन आपको प्राप्त होगा। विद्यार्थी पढ़ाई के लिए गंभीर रहेंगे। कंपटीशन में कुछ अच्छी सफलता आप देख सकते हैं। प्रेम संबंध के लिए कुछ उतार चढ़ाव से भरा दिन रह सकता है। कुछ मामला बिगड़ सकता है शुरुआत में, लेकिन शाम तक थोड़ी शांति आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा कुछ लंबी दूरी की यात्रा की प्लानिंग अगर आप कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको सफलता मिलेगी। आपको शुक्रवार वाले दिन माता लक्ष्मी को मीठे सफ़ेद मिठाई का भोग ज़रूर लगाएं, आपके काम जरूर बनेंगे। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे सत्तर प्रतिशत है और भाग्य का आपका चार है। सातवीं राशि तुला राशि के बारे में जान लेते हैं तो लाभ के साथ साथ आप खर्चा नुकसान भी देख सकते हैं, लेकिन लाभ की स्थिति काफी बेहतर रहेगी। बड़े भाई बहन के साथ कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे, वो भी आपके साथ पूरा सहयोग करते नजर आ रहे हैं, सपोर्ट करते नजर आ रहे हैं। मित्र मंडलियों का आपको साथ मिलेगा। साथ ही कुछ नए सोशल ऑर्गेनाइजेशन जिसमें आप जिसमें लोगों की मदद की जाती है, जानवरों की मदद की जाती है, ऐसे ऑर्गेनाइजेशन के साथ आप जुड़ना पसंद करेंगे। कहीं ना कहीं शांति की तलाश में भी रहेंगे। आपके भीतर एक प्रकार की स्ट्रेस देखी जा सकती है, एक भटकाव देखा जा सकता है, अनरेस्टनेस देखा जा सकता है, यानी कि आपके भीतर कुछ तनाव बना हुआ है जिसके कारण आपको पता नहीं लग पा रहा है। कोई ना कोई काम आपके बीच में, काम के बीच में कुछ अड़चन देखने की वजह से आपके मन में एक तरह से एंजाइटी देखी जा सकती है। व्यवसाय को लेके भी आप ज़रूरत से ज़्यादा सोच रहे हैं, आप बिल्कुल ना सोचें, फोकस बना के रखें, मेडिटेशन करें, आपको लाभ प्राप्त होगा। विद्यार्थी पढ़ाई के लिए काफ़ी गंभीर नजर आ रहे हैं और गंभीरता से उनको परिणाम भी देखने को मिलेगा। प्रेम संबंध के लिए भी बहुत अच्छा समय रहेगा। आपके जो भी सोच है आपके वैसा ही दिन आपको देखने को मिलेगा। थोड़ा आपके मन में झिझक देखने को मिल सकती है, कुछ हेजिटेशन आपके पार्टनर की तरफ से हो सकती है जिसे आप अपने कॉन्फिडेंस से दूर करेंगे। साथ ही एक कॉन्फिडेंस और विश्वास आप लोगों के रिलेशनशिप में देखा जा सकता है। लाभ के लिए जैसे मैंने बताया बहुत अच्छा संकेत मिल रहा है, खासकर फाइनेंशियल सेक्टर और सेविंग्स में कुछ वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। धैर्य से काम ले, संयम से काम ले। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे पचहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका नौ है। आठवीं राशि वृश्चिक राशि के बारे में जानेंगे तो वृश्चिक राशि की यदि हम बात करें तो आपके कार्यक्षेत्र संबंधित किसी यात्रा का जो है योग बन सकता है, लेकिन यात्रा इतनी सुगम नहीं रहेगी। कहीं ना कहीं किसी के साथ आप झगड़ते नजर आ सकते हैं या कोई काम आपका बीच में अटक सकता है। इसके अलावा विद्यार्थियों अपने विद्यार्थी अपने पढ़ाई के लिए तो संघर्ष में हैं, संघर्ष तो कर रहे हैं, लेकिन उनको वैसा परिणाम देखने ज़रूर मिलेगा, लेकिन उनकी अपेक्षा से कम थोड़ा मिल सकता है, लेकिन कुल मिला के उनको अपने परिणाम से काफ़ी खुशी प्राप्त होगी। प्रेम संबंध की अगर बात करें तो प्रेम संबंध के लिए आपने अपनी तरफ से जो भी सोच रखा है उसको अगर आप अपने पार्टनर से शेयर नहीं करेंगे तो डेफिनेटली आप लोगों के बीच में एक मिसअंडरस्टैंडिंग देखी जा सकती है। कहीं ना कहीं आपके पार्टनर के ईगो की समस्या के कारण या आपके अपने कुछ स्ट्रॉन्ग डिसीजन या स्टैंड के कारण आप देख सकते हैं आप लोगों के बीच में एक विश्वास की कमी देखी जा सकती है। तो उसके लिए आपको आगे आना है, पूरा स्पेस दें अपने पार्टनर को, उनकी बात सुने और अपनी बात कहें, बहुत ही आराम से कहें। इसके लिए आपको जल्दबाजी ये ना दिखाए, उतावलापन ना दिखाए, ना ही अपनी बात को किसी तरह से फोर्स करें, तभी आप एक स्मूथ रिलेशनशिप की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन यदि आप उच्च शिक्षा के लिए प्रयास करें तो उसके लिए संघर्ष थोड़ा आपको देखने को मिल सकता है। पूरी तरीके से शुरुआत में कॉन्फिडेंट नजर आ सकते हैं, लेकिन धीरे धीरे आपके कॉन्फिडेंट में थोड़ी गिरावट देखी जा सकती है, लेकिन आप स्थिति को अच्छे से संभालते नजर आ रहे हैं। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका एक है। तो नौवीं राशि धनु राशि के बारे में जान लेते हैं। कार्यक्षेत्र में आज के दिन बहुत ही बढ़िया रहेगा। आपको अधिकारी का सपोर्ट प्राप्त होगा, साथ ही अधिकारी का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। आपके काम को लेकर काफ़ी प्रसन्न नजर आ रहे हैं। साथ ही कुछ अच्छे नई रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको मिल सकती है, आपकी ग्रोथ के लिए काफ़ी अच्छी संकेत मिल रहे हैं। साथ ही आपके कॉन्फिडेंट में वृद्धि देखने को मिल सकती है। इसके अलावा आप काम के प्रति पूरी तरीके से समर्पित नजर आ रहे हैं।
आपको अगर लाभ के लिए अगर प्रयास करें तो कुछ इंतजार करना पड़ सकता है, कुछ अपेक्षित लाभ के लिए आपको विलंब देख सकते हैं या आपको वैसा नहीं मिल पाएगा जैसे आपने अपेक्षा की थी। बड़े भाई बहन के साथ बहुत बड़ी समस्या देखी जा सकती है, कुछ डिस्टेंस देखा जा सकता है जिसके वजह से आप एक दूसरे के साथ एक दूसरे का विरोध करते नजर आ सकते हैं। इसके अलावा कुछ यही हाल आपके पर्सनल रिलेशनशिप के लिए देख सकते हैं, प्रेम संबंध के लिए देख सकते हैं, बात बनती नजर बिल्कुल भी नहीं आ रही है। मंगल केतु का जो दृष्टि आपके पंचम भाव में पड़ रही है तो बनी बनाई बात भी बिगड़ती नजर आ रही है। फिलहाल आप अपनी तरफ से कोई प्रयास ना करें तो बेहतर रहेगा। आप कुछ बातें समय पर छोड़ दें, खुद ब खुद आप इस खुद ब खुद आपको पता लग जाएगा कि आप इस रिलेशनशिप में हैं भी या नहीं। इसके अलावा विद्यार्थी पढ़ाई के लिए तो गंभीर नज़र आ रहे हैं, साथ ही उनको अन्य एक्टिविटीज़ में भी कुछ दिलचस्पी लेते हुए नजर आ रही हैं। इसके अलावा जीवन साथी के साथ कुल मिला के दिन सामान्य रहेगा। आपको परिवार के साथ भी आपको अच्छा समय बिताने का मौका मिलेगा और उनका अच्छा सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे तो अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य का आपका साथ है। दसवीं राशि मकर राशि के बारे में जान लेते हैं। मकर राशि की यदि बात करें तो कहीं ना कहीं पिता के साथ आपका जो भी अब तक तनाव है या कुछ भी संघर्ष है उसमें बहुत कमी देखने को मिलेगी। आपके स्टेटस में वृद्धि देख सकते हैं। यदि आप राजनीतिक क्षेत्र से हैं तो उसमें भी कुछ अच्छा अनुभव आपका रहेगा। आपके मान सम्मान में वृद्धि रहेगी। उच्च शिक्षा के लिए बहुत अच्छा परिणाम आपको देखने को मिलेगा। प्रदर्शन बहुत बढ़िया रहेगा। साथ ही माता का सपोर्ट आपके साथ रहेगा। एक प्रकार की बेहतर तालमेल आपको देखी जाएगी आपके मस्तिष्क में, आपके दिमाग में, साथ ही अपने परिवार और आपके बीच में। जीवन साथी के साथ भी कुछ अच्छा तालमेल देख सकते हैं। जीवन साथी के कारण आपको कुछ लाभ की स्थिति भी देखने को मिल सकती है। लेकिन सेविंग्स में आप बहुत कोशिश करने के बावजूद भी कुछ वृद्धि नहीं देख पा रहे हैं, कुछ सामान्यता नहीं देख पाएंगे, लेकिन फिर भी कुछ अच्छा परिणाम आपको इसके संदर्भ में देखने को जरूर मिलेगा। खासकर फाइनेंशियल सेक्टर में कुछ अच्छी ग्रोथ देख सकते हैं। अगर आप रियल एस्टेट में कुछ इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग भी कर रहे हैं तो उसमें आपको काफ़ी संघर्ष देखने को मिल सकता है। वैसा जैसा आप चाह रहे हैं उसमें तो नहीं मिलेगा, लेकिन कुछ ऐसे अन्य ऑफर आपको मिल सकते हैं। कहीं ना कहीं मतलब कि आपको एडजस्टमेंट या समझौता करना पड़ सकता है। जीवन साथी के साथ जैसे मैंने बताया काफ़ी अच्छा सामान्य दिन रहेगा, लेकिन पर्सनल रिलेशनशिप के लिए भी बहुत अच्छा समय आप बिताएंगे। एक अच्छी बॉन्ड आप लोगों के बीच में बनती नजर आ रही है। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे अठहत्तर प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका चार है। ग्यारहवीं राशि कुंभ राशि के बारे में जानेंगे तो कुंभ राशि की यदि बात करें तो रिसर्च क्षेत्र में आपका परफॉर्मेंस बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। कॉन्फिडेंस में थोड़ी कमी देखी जा सकती है, उसको आप बना के रखें। कुछ इम्यून सिस्टम में कुछ कमी देखी जा सकती है जिसकी वजह से वीकनेस हो सकती है आपको, या कुछ इन्फेक्शन की समस्या हो सकती है, तो अपनी सेहत का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। इसके अलावा आपके जीवन साथी के साथ भी कुछ उतार चढ़ाव से भरा दिन रह सकता है। कुछ सेहत में कुछ प्रॉब्लम देखी जा सकती है, बहुत सामान्य रहेगी, शाम तक वो ठीक हो जाएगी। छोटे भाई बहन का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा, साथ ही बड़े भाई बहन का भी सपोर्ट आपके साथ रहेगा। मित्र मंडली का भी सपोर्ट आपके साथ रहेगा। कुछ नए मित्रता के ऑफर आपको मिल सकते हैं।
इसके अलावा विद्यार्थी पढ़ाई में तो काफ़ी गंभीर नजर आ रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो टेम्प्रेरी एक ब्रेक देख सकते हैं अपनी पढ़ाई में। फिलहाल अभी वो किसी अन्य क्षेत्र के बारे में सोचना चाहेंगे। आपके भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे, पचपन प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका एक है। बारहवीं राशि मीन राशि के बारे में जानेंगे तो मीन राशि की यदि बात करें तो व्यवसाय के लिए आज के दिन प्लस में रहने वाला है, कुछ अच्छी ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा आप देखेंगे कि आपके जो भी निर्णय अपने व्यवसाय से संबंधित ले रहे हैं, जो भी समस्या उसमें आ रही थी लीगल से संबंधित या किसी अन्य की वजह से, तो उसमें बहुत कमी देखने को मिलेगी। इसके अलावा एक अच्छी ग्रोथ आज आपको देखने को मिलेगी। जीवन साथी के साथ काफ़ी अच्छा समय बिताएंगे। इसके अलावा कुछ पुराने खर्चे आपके बार बार उभर के आ जाते हैं, कुछ बने हुए हैं, इस प्रकार इससे थोड़ी सी तनाव आपको हो सकती है। परिवार वालों के साथ आपके सहयोग बना हुआ है। किसी व्यक्ति के षड्यंत्र की वजह से परिवार में कुछ अशांति तो देखने को मिलेगी, लेकिन फिर भी कुल मिला के किसी बड़े बुजुर्ग के इंटरफेरेंस या दखलंदाजी के बाद कुछ शांति आप देख सकते हैं। आपके परिवार और आपके बीच में फ़िलहाल अभी स्थिति इतनी जो है गंभीर नहीं है, लेकिन फिर भी आप आपको बातचीत के ज़रिए से सुलझाना होगा, क्योंकि अगर कोई लीगल समस्या में अगर आप हैं, मुकदमेबाजी में हैं परिवार की किसी बात को लेके, तो उसमें भी कुछ अशांति देख सकते हैं, कुछ बात बनती नज़र नहीं आ रही। किसी महिला के कारण आपको कुछ समस्या का सामना करना पड़ सकता है। महिलाएं अपनी स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें। भाग्य सपोर्ट की बात करेंगे, अड़सठ प्रतिशत है और भाग्य अंक आपका आठ है। दर्शकों, आपके जो भी प्रश्न, सजेशन या राय आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर डालें। हरे कृष्णा।